दोस्तों मेरे चैनल पर आपका स्वागत है और हम भी रखते हूं कि आम इंटरोड इस चैनल को पूरा सबोड कर रहे होगी और आज हम एक दूसरी लोकेशन पर आगे हैं यह भी हॉंडेड है यह जगह भी डैली की टॉप 10 में शामिल है और अप गेस कर सकते ही जगह कौन सी सकती है चले मैं आपको बता देता हूं यह द्वार का सेक्टर 9 का मेट्रोशेशन तो अभी हम खड़े हैं डैली के सबसे हॉंटेट जगह पर आज मेरा दोस्त मलकान सिंग मेरे साथ ही मेरे कॉलेज का दोस्त है और काफी टाइम बाद हम आज मिले हैं मेरे कहने पर यह आ ग कि अग्ट कर दो कि को हुआ यह दो यह दो जुब यह मंदिर भी है जो सामने एक्ञटम है तो मिसके पीछे आ गया है जंगोलों में कि आम आगे से जाना चुछी तो मासें मासे पाफित को भाइन मंदिर के सामने एब और बाहिए चबूतर पहरी मूर्तिया पोस्टर पर व और चिवलिंग भी है बीच में इसके उस चबूत्रे पे बहुत सारी मूर्थिया और प्रशाद वहाँ पे चड़ाया है लोगों द्वारा तो यार अगर यह जगा हॉंटेड है तो यार मुझे समझ नहीं आ रही कि यहां पे पूजागी होती है और ठीक भाई चबूत्रे के सामने एक मंदीर भी है तो मंदीर हमने अभी पास से दिखाया था वह बोरा चबूत्रा जिसको बहुत दी जाता आंटेट बोला जाता है इस जगा को लेके एक स्टोरी फेमस है वो कहानी यह है कि इस सड़क पे आज से काफिस साल पहले एक लेड़ी जा रही थी तो उसका एक्सिडेंट हो जाता है तो बहुत ही ज्यादा मलब इंजर्ड हो जाती है तो यहां से आसपास गुजरती वे गाड़ी उसे वह बोलती है कि मेरी हल्प कर दो मेरी हल्प कर दो तो उसकी हल्प किसी नहीं करी तो इस बादे से बोला जाता है कि उसकी आत्म यहां भठकती है तो यह कहा जाता है कि अगर रात को कोई भी यहां से क्रॉस हूँ तो वो चुड़ेल, वो भूत, सफे साड़े में उनके पीछे पड़ जाती और उनको चाटा मारती है, तो दिन में तो हमें यह जगा बिल्कुल भी हॉंटे नहीं लगती, और हम देखों यहां पर खड़े है पूरा इदम ख्लोस है आपको दिखाए, उसके पास से भी गए, पता नहीं क्यों यार इतनी कहानियां इस जगा के लिए फेमस है, तो वहीं मंदिर के पीछे भी जंगल है, जो कभरी सान पर बना हुआ है, यह मंदिर भी कभरी सान पर बना हुआ है, तो कैमरा में से बोलों मंदिर का पीछे वाला हिस्सा है, आपको दिखा रहा हुआ है, तो दर जंगल है यार, बहुत बड़ी बड़ी तो दर जाना ठीक ही नहीं है, बागी आप वीजुल में देख सकते है, दादा भाई वाला मंदिर पीछे रह चुका है, और होंटे ट्री जो है, पीपल का पेर वो भी पीछे निकल चुका है हमारे बैक साइड में, और हम आगे के और जंगल के और पड़ते वे हैं, मलखान मुझको यह बता, तू यहाँ पर आया, मैं भी यहाँ पर हूँ, तो क्या तुझे यह जगा हॉंटे लग रही है, ऐसी कोई नेगटिविटी यहाँ पर अभी पास पास हों काफी डिस्टेंस में है पेड और पार्क भी काफी खुला है, ऐसा नहीं है कि काफी क्लोजने से सारी ट्रीज में, ऐसा कुछ नहीं है यहाँ पर, बाकी जैसा कि यहाँ पर पिछली वीडियो में बाकी व्लोगर्स ने बताया हुआ है आप लोगों को, तो ऐस कुछ लग तो रहा नहीं है यहां पर आपके अंदाज से क्या रात में यहां पर किस तरह की एक्टिविटीज हो सकती है जिससे की इसे होंटेड पैलेस का नाम दे दिया गया है जबकि ऐसा कुछ है नहीं यह जगा यह जगा को भी हॉंटेड बोला याता है देखो अब हम अंदर आगे हैं जंगलों के बीच में तो यह जगा को बहुत ज्यादा हॉंटेड बोला आता है तो हमें तो भाई अभी कुछ ऐसा लगा नहीं कि क्यों हॉंटेड बोलते हैं इसको बाकि आप व्यूज्वल सो देखी रहे हैं कमेंट करके बताईए कि लोकेशन को देख undertaking अपको क्या फिल हो रहा है और इस जगे केãyby बहुते हैं वह आगे कैसा है और उसके पैडी बाखिटा गी वीडियो आपने देखी होगी कि उसके जूता पीड़ी पर टख जाता तो पूरा एक्दम फेक था पर बाकि जो आगें बताया है बागि जैसा क तो इवनिंग में भी देख सकते हैं, ऐसा नहीं है कि बागी विलोकर्स की तरह हमने कुछ हवा में ये बोल दिया, वो बोल दिया, जूता अटका दिया, ऐसा कुछ नहीं करना है, आपको भी रियल सेंटेंस यूज करते हुए हमको अपना फीडबेक देना है, तो भाई, जैस वो ब्लॉक कर रहा था, तो उस बंदे न उस वीडियो में बताया था, कि आज से कई साल पहले, उसका दोस और उसकी गल्फरेंड स्कूटी से लेड नाइट मूवी देखके जा रहे थे, इसी रास्ते से जा रहेंगे, वोम ब्लॉक ने बताया, कि उनके पीछे कोई बूड पीछा कर रहा है, तो उसका बॉइफरेंड चला रहा था, तो एक दम ना उसके चोलशी मची, इमलब एक जिग्यासी कुरूशी बोलते ने से, वो हुआ है कि भाई कौन बंदा है इतनी रात में जो साइकल से हमारा पीछा कर रहा है, तो उसने थोड़ी स्कूटी ना तेज कर दी, अब 60-70 की स्वीड में आ गया, तो 60-70 की स्वीड में आया और वो दोनों भॉजा तो उसमें डर गए थे, जब उसने मिरर में देखा ना, कि जब उसकी 60-70 की स्वीड थी, जब उसने मिरर में देखा, तो वो साइकल उतनी स्वीड में पीछे दे चल रही थी, तो भ जिससे आप अंदाज लगा सकते हैं जैसे कि चेतन बोल रहा है कि कितनी इस बात में सच्छाई की साइकिल साथ से सतर चल सकती है दोस्तों आप और वो भी इमेजन कर सकते हैं ऐसे की एक बुड़ा भी अक्ती तो यार यह कमेंट करके बताईए कि वस अच्छा है कि जूट एख ठीक है दोस्तों वी देखिया यार क्या संसाट हो रहा है बाई प्यारा वी यहां पर अपर अब मैंजिन नहीं कर सकते हैं जोब्ड़ा और यह यहां पर आ कि इतना खुश है न यह बोल रहा ते या चेतन त मेरे बहुत अच्छा दोस्ते क्वाले में हम साथ रहते तक साथ केंटिन जा दें तो भाई यह जगत लग रही है यह यह मेरे को यह नेचर से एक दम हो सकता है ऐसा ख्यालों में कुछ भी हो सकता है दोस्तों जो इमेजिन करेंगे आप वह संभव है इमेजिनेशन की कोई परिभासा नहीं है यह भाई मंदिर का बैक साइड है अभी जो स्टाइटिंग जो वीडियो बनाई थी वो उसके फ्रेंट बनाई थी और उसके सडके बीचों बीच में हांटेट पेड़ है वह नेगटिव एनरजी नहीं है यहां पर जैसा की बताया ग आपने वहां पर देखा होगा पेड़ों के आसपास सारे बहुत सारे कपड़े बांध रखे हैं कि लोग उसे देखें डर है कि भाई यहां पर कुछ ना कुछ है लेकिन बाई सच में ऐसा कुछ नहीं है आप दिन में आ सकते हो लेकिन रात को मैं इसलिए रिकमेंड नी नहीं होते हैं तो यार उस चीज़ों से तो मैं कहूंगा कि आप दूरी रहे दिन में आ सकते हैं बेशक दोस्तों के साथ यह मज़े करिया बहुत एकान जगा है कि लोगों को कहना है कि भाई पेड़ों पर पोशाग लटकी हुए तो यार पोशाग लटक ने देखो कैसी ल लुटक आया है यह किनरों की ही कोई हरकत हो सकते है रात में गल्स एक्टिविटीज होती हो इस पार्क में तो भाई हमने पूरा पार्क आपको दिखा दिया है यह बागी हम कोने-कोने में सिली नहीं जा रहे है क्यार वहाना घा से बहुत बढ़ी और कि तो यहां आप यह देखो कोई डरने वाली बात नहीं है काफ़े टाइम से यार एक क्रियो सिटी सी बनी हुई थी मेरे अंदर भी क्या द्वार का सेक्टर 9 मेट्रो शेशन के पास जाके वह हांटे ट्री है उसकी वीडियो बनाई जाए और वहां के बारे में बताया जाए कि एक्चुल में लगानी क्या पाता भाई हमें इसलिए भी नालगो कि हम दिन में आए अगर आत में थोड़ा बाद लगता बट डर इसलिए लगता है कि देखो हमने इस पड़ी रिसर्च कर दिए उसके बार में तो माइन में ना मुग कानी सोचते रहते बार बार क्या रासा होगा अगे की तरफ जंगली जंगल है वहां तो जाना ठीक ही नहीं है कभी इन फ्यूचर आपका यहां पर रूट पड़े तो कोई डरने वाली बात नहीं है बाई बेजी जक आई है रात हो दिनों कभी भी हो इस पेड़ को ऑंटेट बोला यादा बहुत ही जादा लेकिन भाई तो बाई स्पेड़ पे भी कपड़ाट का जबसी का वह देखो लोगों को डराने के लिए तो समझ के करा है जिसने भी करा है तो डरना मत भाई कभी भी अभी हम पार्क के बाहर जा रहे हैं आपको दुबारा एक बार हांटेट पेड़ दिखा देंगे और वो मंदिर दिखा देंगे उसके बाद हम वीडियो करेंगे ख्लोज तो भाई अगर प्लीज अगर आप मेरी वीडियो देख रहे हो तो यार जादर जादर इसे शेर करो तो अगर आप छोटी सी चीज करोगे तो मुझे भी मोटिवेशन मिलेगी मेरा चैनल गुरू होगा और आपके लिए मैं और जादर वीडियो बनाऊंगा यह तो मेरे यार प्रॉमिस है तो भाई अभी हम पार्क से बाहर निकल गए है और मुस हमने आपको पार्क दिखाई लिए कैसा पार्क तो बाई यह है श्री दादा बाई वाला मंदिर जो की बहुत पेमाज है और इस पेर के सामने है तो यह मंदिर बहुत ही पवित्र है पूरी जगा यार कभरिसान थी जहां मंदिर बनाए और पीछे पार्क है और यह है पेड जो हांटेट जो बहुत ही जादा फेमेस है जो हमने आपको इसके डेटिल से पूरी बता दिया है तो मैं अपने दोसको थैंक्स बोलूँगा य प्लीज भाई अगर मेरी वीडियो देखो तो प्लीज सपोर्ट करना और बाकी अभी तक वीडियो में जितना भी दिखा है एक्दम रियल दिखा है हमने कॉंटेंट इस व्लॉग में बस यार दोसों इतना ही मिलते हैं अगले व्लॉग में तो अभी के लिए बाई बाई ध आनि बाई शुक्रिया नमस्कार